जैसा कि हम आपको बता चुके हैं, इस वीडियो में करने वाले हैं कुल मिलाकर के 300 क्वेश्चन, जो सभी का सभी एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन होगा। इस सीरीज़ में कुल मिला के बात करेंगे 3000 क्वेश्चन, जो 10 वीडियो में होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। चलिए यहाँ पे इस वीडियो में सिर्फ इतिहास का क्वेश्चन करने वाले हैं, आगे आपको और सब्जेक्ट का जो है वीडियो मिलने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप भी BSSC, SSC और BPSC की तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो पूरा वीडियो देख करके ही जाए। चलिए क्वेश्चन अगर एक से शुरुआत करते हैं और BPSC एग्जाम के लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, वैदिक काल में पनी नाम से जाने गए समुदाय का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो व्यापार था। ऋग्वेद में पुत्री के लिए शब्द दुहिता का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? गाय को दोहन करने वाली। संगम युग में तमिल का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? मुरुगन जो है सो तमिल युग, संगम युग में तमिल का सर्वाधिक लोकप्रिय देवता थे। मोहम्मद बिन तुगलक ने किस धातु को सांकेतिक सिक्के का प्रचलन किया था? तो कांस्य के सिक्के का प्रचलन किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। गुजरात को जीतकर किसने उसे दिल्ली सल्तनत में शामिल किया था? तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किया गया था। अमीर खुसरो को किस गायन शैली का जन्मदाता कहा जाता है? कव्वाली शैली का जन्मदाता अमीर खुसरो को कहा जाता है। कबीर की मृत्यु के पश्चात उनकी समाधि कहाँ बनाई गई? तो मगहर में कबीर की समाधि बनाई गई थी। अकबरनामा के प्रख्यात लेखक अब्दुल फजल की हत्या किसने की थी? वीर सिंह बुंदेला के द्वारा किया गया था। अकबरनामा के प्रख्यात लेखक अब्दुल फजल ने अब्दुल फजल की हत्या जो है वीर सिंह बुंदेला के द्वारा किया गया था, आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, बागी शहजादे खुसरो को आश्रय देने के लिए जहांगीर ने किस सिख गुरु को दंड दिया था? बागी शहजादे खुसरो को जो है सो आश्रय देने के लिए गुरु गोविंद अर्जुन देव को जो है हत्या मृत्यु दंड दे दिया गया था जहांगीर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पांड्यों का उल्लेख सर्वप्रथम किस विदेशी यात्री ने किया था? मार्को पोलो के द्वारा किया गया था। ब्यास नदी का प्राचीन नाम क्या है? क्या है? बिपाशा ब्यास का प्राचीन नाम है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मत्स्य महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो यहाँ कौशाम्बी। छठी शताब्दी में मत्स्य जो है सो महा, महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना किसने की थी? तो उदयन के द्वारा किया गया था। मग मगध का सर्वप्रथम राजवंश कौन था? तो हर्यक वंश मगध पर सर्वप्रथम शासन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध द्वारा गृह त्याग की बौद्ध मतावलंबी क्या कहलाते हैं? महानिष्क्रमण कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सल्तनत में अश्वशाला के प्रधान को क्या कहा जाता है? अमीर ए आखुर के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, खालसा पंथ की संस्थापना स्थापना तथा एक धर्माचार पाहुल को किस सिख गुरु ने चलाया था? तो गुरु गोविंद सिंह के द्वारा चलाया गया था। विशिष्टता विशिष्टाद्वैत के प्रवर्तक कौन थे? रामानुजाचार्य थे। खानवा का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में। चोल वंश का संस्थापक कौन था? विजयालय चोल वंश के शासक थे। आगरे के लाल किले में मोती मस्जिद किस मुगल शासक ने बनवाया था? तो जहांगीर शाहजहां के द्वारा बनवाया गया था। पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेघ यज्ञ किए थे, यह जानकारी किस ग्रंथ से प्राप्त होती है? महाभाष्य से प्राप्त होती है। नेक्स्ट, ऐतरेय ब्राह्मण किस वेद का है? तो ऋग्वेद का है ऐतरेय ब्राह्मण। हिस्टोरिका नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? हेरोडोटस जो है हिस्टोरिका नामक के लेखक। हिस्टोरिका नामक ग्रंथ के लेखक हेरोडोटस है। उत्तरामचरितमानस के लेखक कौन है? तो भवभूति के द्वारा किया गया था। महमूद के साथ भारत आए किस विद्वान ने भारतीय समाज पर किताबुल हिंद नामक पुस्तक लिखी थी? अलबरूनी के द्वारा लिखा गया था। किताबुल हिंद जो है अलबरूनी के द्वारा लिखा गया था या और यह महमूद के साथ भारत आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, खमेर राजा ने किस भारतीय राज से मित्रता की थी? तो राजेंद्र प्रथम से। खमेर राजा ने राजेंद्र प्रथम से मित्रता की थी, आप सभी को याद रखना है। सल्तनत में हक ए सर्व क्या है? सिंचाई कर। सल्तनत काल में जो है हक ए सर्व को सिंचाई के जो है कर को हक ए कर्व कहा जाता है, सॉरी सर्व कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नायब ए मामलिकात नामक पद का सृजन सल्तनत काल में किसने किया था? तो मुइज उद्दीन बहराम शाह के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल काल में लोक निर्माण विभाग पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट को क्या कहा जाता है? शोहरत ए आम के नाम से लोग जानते थे मुगल काल में। बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से परिवर्तित करके मुंगेर में कर दी थी? तो मीर कासिम के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अभिलेख से पुष्टि हुई कि पुष्यमित्र शुंग ने अश्वमेघ यज्ञ किया था? तो यह अयोध्या अभिलेख से पुष्टि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, गिरनार में सुदर्शन झील का निर्माण किस शासक ने करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा करवाया था। मेगास्थनीज की पुस्तक इंडिका के अनुसार मौर्य समाज कितने वर्गों में बांटा गया था? सात वर्गों में बांटा गया था। दर्शन, कृषक, सैनिक, चरवाहे, शिल्पी, न्यायाधीश और पार्षद के रूप में विभक्त किया गया था मेगास्थनीज की पुस्तक इंडिका में। कनिष्क की राजधानी कहाँ थी? तो पुरुषपुर जो है सो कनिष्क की राजधानी पेशावर थी। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने किसकी उपाधि राजसी थी? जिसकी उपाधि जो है राजसी थी। कांची में किस मंदिर का निर्माण करवाया गया था? तो कैलाश मंदिर का निर्माण आठवीं शताब्दी में करवाया था। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किसने राष्ट्रकूट के द्वारा किया गया था? आप सभी को याद रख, कैलाश मंदिर जो है यहाँ पे अगर आप देखें तो कांची का कैलाश मंदिर जो है, कांची का कैलाश मंदिर जो है नरसिंह वर्मन द्वितीय के द्वारा किया गया था, जबकि एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण जो है राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम के द्वारा करवाया गया था। आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? सासाराम में शेरशाह का मकबरा स्थित है। सातवाहन वंश का महानतम शासक कौन था? तो गौतमी पुत्र सातकर्णी जो है सातवाहन वंश का महानतम शासक में से एक हुआ था। पहली बार किस अधिनियम के तहत गवर्नर जनरल के कार्यकारी परिसर विधि निर्माण के उद्देश्य से किसी भारतीय को मनोनीत किया गया था? भारतीय काउंसिल अधिनियम 1861 के तहत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोथल कहाँ स्थित है? यह गुजरात राज्य में स्थित है। प्रसिद्ध पारसी त्यौहार नौरोज नौरोज किस शासक ने आरंभ किया था? तो बलबन के द्वारा किया गया था, बलबन के द्वारा। किस गवर्नर जनरल ने काल में अंग्रेजी उच्च शिक्षा के माध्यम तथा सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में स्वीकार की गई थी? विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में, विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में किया गया था। अंग्रेजी शिक्षा का जो है प्रचार प्रसार जो है सो सर्वाधिक जो है सरकारी कामकाज के लिए विलियम बेंटिंक के कार्यकाल में आरंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के लाल किले के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। सांची का स्तूप किस वंश के काल में बनवाया गया था? तो मौर्य वंश के काल में बनवाया गया था। किस राजवंश ने हत्या कर सत्ता हथियाई तथा जिसका अंत भी हत्या के द्वारा ही हुआ था? तो शुंग वंश के, शुंग वंश का। हाथी गुफा अभिलेख किसकी उपलब्धि का विवरण है? तो खारवेल की उपाधि के लिए उपलब्धि के विवरण है, आपको याद रखना है। सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजी अंग्रेजों ने किसकी कौन सी संधि की थी? तो आलिम अलीनगर की संधि की थी। सिराजुद्दौला के साथ अंग्रेजी ने अलीमनगर की संधि की थी। नरेंद्र मंडल के संस्थापक का सुझाव किसने किसमें था? चेम्सफोर्ड सुधार से संबंधित था। धन निकासी का सिद्धांत का प्रतिपादन कौन था? दादा भाई नौरोजी धन निष्कासन के निकासी के सिद्धांत का प्रतिपादक थे। सल्तनत में किले की सेना के खर्च के निर्धारित भूमि को क्या कहा जाता है? मफरूज मफरूज के नाम से लोग जानते थे। सल्तनत काल में सेना खर्च के लिए निर्धारित भूमि को मफरूज के नाम से जानते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतल, सल्तनत सल्तनत प्रांत की सेना क्या कहलाती थी? तो हसमे अतराफ के नाम से जानते थे। सल्तनत कालीन सेना को जो है सो हसमे अतराफ के नाम से लोग जानते थे। ग्वालियर अभिलेख के अनुसार अरबों को सिंध के आगे बढ़ने से कितने, किसने रोका था? नागभट्ट के द्वारा रोका गया था। महाराजा रणजीत सिंह के साथ किसके विचार विमर्श के परिणाम स्वरूप अमृतसर की संधि हुई थी? चार्ल्स चार्ल्स मैकटॉफ के द्वारा। किस शासक के शासनकाल में बहमनी ने अपनी राजधानी गुलबर्गा से स्थानित स्थानांतरित कर बीदर बनाई थी? अहमद शाह। सोमनाथ मंदिर पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? भीम प्रथम जो है सो महमूद गजनी के आक्रमण के समय भीम प्रथम जो है सोमनाथ मंदिर या वहाँ का शासक था। फुतूह उस उस सल, सलातीन की रचना किसने तथा कब की थी? ईसामी ने 1350 ईस्वी में की थी। सातकर्णी की मृत्यु के पश्चात उनके दो पुत्र, उनके दो अल्पवयस्क पुत्र वेदश्री और शक्तिश्री का संरक्षण किसने किया था? नागरिका के द्वारा किया गया था। हाल ही में गाथा सप्त सप्तशती नामक ग्रंथ की रचना किस भाषा में की गई थी? प्राकृतिक भाषा में की गई थी। कौन सा शासक प्रत्येक पाँच वर्ष प्रयाग में धार्मिक सम्मेलन किया करता था? हर्षवर्धन के द्वारा किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। यहाँ पे बात करें भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर किस शैली से निर्मित की गई है? नागर शैली के द्वारा किया गया है। संयुगीन ग्रंथ तोलकाप्पियम किस विषय से संबंधित है? तो व्याकरण से संबंधित है, आप सभी को याद रखना है। व्याकरण और काव्य से संबंधित है। सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। सोनगिरी का ऐतिहासिक दिगंबर जैन तीर्थ स्थल मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। महाराष्ट्र में गणपति पर्व का गणेश राष्ट्रीय चेतन लाने के लिए किसने किया था? तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था। सर्प कर किस पर लगाया गया था? सॉरी, सर्व कर जो है सो यह सिंचाई पर लगा गया, लगाया गया था, आपको याद रखना है। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो मक्खली गोसाल जो है आजीवक संप्रदाय के संस्थापक थे। अंग्रेजी के शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? दादा भाई नौरोजी ने poverty and on British rule in India नामक अपनी पुस्तक में किया था। उन्होंने आर्थिक दोहन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था।
रॉलेट एक्ट भारत में कब लागू किया गया था? 1919 में किया गया था रॉलेट एक्ट आरंभ। विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ था? अंठावनवीं ईसा पूर्व से शुरुआत किया गया था। बगावली एक प्राचीन स्थल है जहां उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में सिंचाई ईस्वी की खुदाई में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष मिले। यह स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? तो हरियाणा में स्थित है। बग्गावली एक प्राचीन सॉरी बनवाली प्राचीन स्थल है जो उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष मिले। यह स्थल भारत के किस राज्य में है? खुदाई के परिणाम स्वरूप जो है सो बनवाली जो है सो कुछ अवशेष मिले। भारत के किस राज्य में है पूछा जा रहा है, तो बनवाली जो है यह हरियाणा राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सिंधु सभ्यता में खोपड़ी की शल्य चिकित्सा का सुनिश्चित साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ? तो कालीबंगन से प्राप्त हुआ था। ऋग्वेद में ऐसी कन्याओं का उदाहरण भी मिले जो दीर्घकालीन एक अथवा आजीवक अविवाहित रहती थी। ऐसी कन्याओं को क्या कहा जाता था? अमाजू के नाम से लोग जानते थे, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महात्मा बुद्ध के समय कौशल देश में कौन सा राज्य करता था? प्रसेनजित जो है सो राजा थे। समय कौशल देश के राजा जो है प्रसेनजित थे, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शासक ने वैशाली का परित्याग कर पाटलिपुत्र को मगध राज्य की राजधानी बनाया था? कालाशोक के द्वारा बनाया गया था। कालाशोक के किस शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है? तेरहवें शिलालेख में मिलता है कलिंग से युद्ध का वर्णन जो है सो तेरहवें अभिलेख में मिलता है। पुष्यमित्र शुंग पुष्यमित्र शुंग ने किस शासक की हत्या करके पाटलिपुत्र की गद्दी पर अधिकार कर लिया था? बृहद्रथ को हत्या कर जो है सो पाटलिपुत्र की गद्दी पर बैठा था। चालीस गुलामों के दल का विश्वास निवास किस सुल्तान को कहा जाता है? बलबन के को कहा जाता है। चालीस गुलामों के दल का विनाश किस सुल्तान को कहा जाता है? बलबन को कहा जाता है। दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक कौन था? अब्राहिम लोदी जो है दिल्ली सल्तनत का अंतिम शासक हुआ था। क्लाइड ने सैनिक सुधार के लिए सेना के तीन भागों में बांटा। सेना का एक भाग मुंगेर में, दूसरा भाग बांकीपुर और में नियुक्त किया गया, तीसरा भाग कहाँ नियुक्त किया गया था? तो यह इलाहाबाद में। पहला की बात की जाए तो मुंगेर में, दूसरा बांकीपुर में और तीसरा इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, प्रसिद्ध बीबी का मकबरा किसकी यादगार में बनाया गया था? औरंगजेब ने अपनी बीवी बेगम रबिया दुर्रानी की यादगार में औरंगाबाद बिहार में बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध चित्र बाज के चित्रकार कौन थे? उस्ताद मंसूर जो है सुप्रसिद्ध चित्रबाज के चित्रकार हुए थे, आपको याद रखना है। प्रसिद्ध ग्रंथ सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक कौन है? भास्कराचार्य जो प्रसिद्ध सिद्धांत शिरोमणि और लीलावती के लेखक भास्कराचार्य है। शिशुपाल वध किसकी कृति है? मगध की कृति है। शिशुपाल वध जो है सो मगध की कृति है। साम्यवाद का अर्थ क्या होता है? शायद ही है भी और नहीं भी। साम्यवाद का अर्थ जो है शायद है भी और नहीं भी। अकबर का शिक्षक कौन था? अमीर अब्दुल लतीफ़ जो है अकबर का शिक्षक हुआ था। प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा जहां शाहजहां को किसने भेंट किया दी सॉरी किया था? मीर जुमला ने किया था, आपको याद रखना है। शाहजहां ने महाकविराय की पदवी किसको दी थी? पंडित जगन्नाथ को दी थी। अकबर के समय बनी पहली महत्वपूर्ण इमारत थी हुमायूं का मकबरा। कौन सा मुगल शासक शाहिद शहीद रवेश एवं जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? तो औरंगजेब को। कौन सा मुगल शासक को शाहिद शाहिदर बेस और जिंदा पीर के नाम से जाना जाता है? तो औरंगजेब को। मौर्य सम्राट कौन था? अंतिम मौर्य सम्राट बृहद्रथ था। हर्ष की पराजय किसके द्वारा हुई थी? तो पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा हुआ था। ललितादित्य किस राज्य का शासक था? तो कश्मीर का शासक ललितादित्य था। हुमायूं नामा किसकी कृति है? गुला बदन बेगम की कृति जो है हुमायूं नामा है, आपको याद रखना है। एक मालिक हो होते हुए भी खान हो गया और फिर सुल्तान बन गया, कौन था? बलबन। एक मलिक होते होते हुए भी खान हो गया और फिर सुल्तान बन गया, वह कौन थे? तो बलबन थे। बहमनी राज्य के विघटन के उपरांत दक्षिण में कितने मुस्लिम राज्यों का उदय हुआ? तो पांच राज्य का उदय हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकाल में विवाह कर किस राज्य में लिया जाता था तथा किस विवाह को इस कर के मुक्त कर दिया गया था? विजयनगर साम्राज्य में लिया जाता विधवा पूर्ण विवाह के समय।
प्राचीन भारतीय चिकित्सा चरक किस शासक के दरबार में थे? तो आपको कनिष्क के दरबार में रहते थे। प्राचीन भारतीय चिकित्सक चरक जो है कनिष्क के दरबार में रहते थे। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठन केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी किस विभाग की देखभाल करता था? तो सैनिक विभाग का देखभाल करता था। अकबर के शासनकाल में जो है पुनर्गठित केंद्र प्रशासन तंत्र के अंतर्गत मीर बख्शी किस विभाग को देखभाल करता था? तो मीर बख्शी जो है सैनिक विभाग को देखभाल करता था। त्रिवन त्रिवनापल्ली के घर में क्लाइड ने किसकी रक्षा की थी? तो मोहम्मद अली को, अली की रक्षा की थी त्रिवनापल्ली के घर में। ऋग्वेद में हिरणमयम की उपाधि किस किस, किसे दी थी? तो इंद्र को दी थी। ऋग्वेद में हिरण्यमयम की उपाधि जो है सो इंद्र को दिया गया था। यम द्वारा नचिकेता और उसके तीन वर प्राप्त करने की कहानी किसमें वर्णित है? तो कठोपनिषद में वर्णित है। कौटिल्य कहाँ का ब्राह्मण था? तो तक्षशिला का ब्राह्मण जो है कौटिल्य था। कौमुदी महोत्सव नामक पुस्तक किस शासक की सफलताओं और उसकी उपलब्धियों का वर्णन करता है? चंद्रगुप्त मौर्य का। कल्हण की राजतरंगिणी के वर्णित अंतिम शासक कौन था? जय सिंह था अंतिम शासक। कुतुबुद्दीन का मकबरा कहाँ स्थित है? लाहौर में स्थित है। लाहौर पाकिस्तान में पड़ता है। रजिया की सफलता, असफलता के का सबसे बड़ा कारण बना था तुर्क अमीरों का षड्यंत्र और उनके महत्वाकांक्षी। दिल्ली के किस सुल्तान ने अपने सिक्के के खलीफा शब्द हटवाया था? मोहम्मद बिन तुगलक ने। पुरंदर के घेर में तोपखाने में अधिकारी के रूप में किसने विदेशी यात्री को भाग ने भाग लिया था? मंस मंच मनुची ने भाग लिया था। प्रसिद्ध चित्रकार दसवंत के चित्र कहाँ मिलते हैं? जजनामा में मिलते हैं। संसार में अस्थिर और क्षणिक क्षणभंगुरवाद के नाम से ज्ञात होने वाले इस विचार के सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया था? महात्मा बुद्ध ने किया था। मृद मृगदाव सारनाथ में बुद्ध द्वारा किया गया प्रथम उपदेश, सॉरी, दिया गया प्रथम उपदेश किस नाम से जाना? धर्मचक्र प्रवर्तन। अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? मीर बांकी के द्वारा करवाया था। टोडरमल ने किस क्षेत्र को में योगदान के लिए ख्याति अर्जित की थी? भू राजस्व प्रबंधन के क्षेत्र में किया था। इब्न बतूता की भारत यात्रा किस शासक के काल में हुई थी? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत यात्रा इब्न बतूता की भारत यात्रा जो है हुई थी। किस मुगल शासक का अकबर भारत में नहीं है? जहांगीर का लाहौर और पाकिस्तान में है। किस मुगल शासक का मकबरा भारत में नहीं है? तो जहांगीर का जो है मकबरा भारत में नहीं है, यह पाकिस्तान के लाहौर में स्थित है। मोहम्मद मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई थी? 712 ईस्वी में हुई थी। मोहम्मद गजनवी का दरबार इतिहासकार कौन था? तो उत्तवी जो है मोहम्मद गजनवी का दरबारी इतिहासकार था। पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी कहाँ थी? वातापी जो है पुलकेशिन द्वितीय की राजधानी हुई थी। मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त की थी? मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने। मोहम्मद गौरी के किस दास ने बंगाल व बिहार पर विजय प्राप्त किया था? तो मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र सातवाहन वंश का कौन सा शासक था जिसने बेकन वेंकटक स्वामी की उपाधि धारण की थी? तो गौतमी पुत्र सातकर्णी थे। हर्ष के शासनकाल में भूमि कर कृषि उत्पाद का कितना भाग वसूला जाता था? एक बटे छः यानी कि सोलह सोलह प्रतिशत वसूला जाता। सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल को प्राक सैंधवी सभ्यता के सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक जुते हुए खेत का साक्ष्य मिला है? तो कालीबंगन में, राजस्थान में मिला है। किस मंदिर में शिखर का सबसे पहला उदाहरण मिलता है? किस मंदिर में शिखर का सबसे पहला उदाहरण मिलता है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध धर्म के किस संगीत संगीति में बौद्ध धर्म के दो भाग हीनयान तथा महायान में विभाजित किया गया था? चौथी संगीति में। पाल वंश के किस शासक ने प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करवाई थी? तो धर्मपाल के द्वारा किया गया था। और गोपाल जो है सो पाल वंश के संस्थापक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, गुप्त वंश का कौन सा शासक देवराज और देवगुप्त के नाम से जाना जाता था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय। लोधी वंश के किसे शासक ने भूमि के लिए एक प्रमाणिक पैमाने गजे सिकंदरी का प्रचलन चलवाया था? सिकंदर शाह लोधी ने। सिकंदर शाह लोधी के द्वारा किया गया चलाया गया था लोधी गजे सिकंदरी। सल्तनत काल में सदका क्या है? एक प्रकार का धार्मिक कर जो है को सदका। सल्तनत काल में सदका जो है सो एक प्रकार का धार्मिक कर को बोला जाता है। सम्राट अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हर विजय सूरी को क्या उपाधि प्रदान की थी? तो जगत गुरु के उपाधि सम्राट अकबर ने जैन धर्म के जैनाचार्य हरि विजय सूरी को उपाधि प्रदान की थी जगत गुरु के। उस्ताद महमूद तथा अब्दुल हसन किस मुगल शासक से सर्वश्रेष्ठ कलाकारी में से थे? तो जहांगीर के। उस्ताद मंगूर तथा अब्दुल हसन किस मुगल जो है सो मुगल शासक के सर्वश्रेष्ठ कलाकारी थे? तो जहांगीर के कलाकार जो है उस्ताद महमूद और अब्दुल हसन। होलकर ने अंग्रेजी के मंदसौर की संधि कब की थी? तो जनवरी अठारह सौ अठारह में। Periplus of the एथी एरिथियन सी ने अरिकांडू बंदरगाह को किस नाम से संबोधित किया था? तो पैको पैडोक के नाम से संबोधित किया था। नेक्स्ट, अलाउद्दीन द्वारा निर्मित अलाई दरवाज़ा किस मस्जिद का प्रवेश द्वार है? कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद का जो है दरबार को, दरवाज़ा को अलाई दरवाज़ा के नाम से जानते हैं। अकबर के अल्पायु आयु होने के कारण पंद्रह सौ छप्पन से 1560 तक मुगल साम्राज्य के शासन की ज़िम्मेदारी किसके हाथों में हाथों में थी? बैरम खां के हाथों में थी। अंतिम मुगल शासक कौन था? तो बहादुर शाह ज़फ़र जो है अंतिम मुगल शासक हुआ था। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला जो है गौतमी थी। श्रीमद् श्रीमद् भागवत गीता किस धर्म का प्रधान ग्रंथ है? तो भागवत धर्म या सनातन धर्म का जो है प्रथम धार्मिक ग्रंथ है। किस सातवाहन नरेश ने गाथा सप्तमी नामक महत्वपूर्ण कृति की रचना की थी? हाल हाल ने। किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वत को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? कृष्ण प्रथम ने। चोल शासक किस धर्म के अनुयायी थे? तो शैव धर्म के अनुयायी चोल शासक थे, आपको याद रखना है। किस युद्ध को जीतने के बाद साथ शेरशाह सूरी ने दिल्ली के अफगान सत्ता की स्थापना की थी? चौसा के युद्ध के बाद। आलमगीर टीला को अठारह सॉरी उन्नीस सौ अंठावन में पता लगाया था और कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के मेरठ ज़िले में स्थित आलमगीर टीला जो है सो अठारह उन्नीस सौ अंठावन में पता लगाया गया। यह उत्तर प्रदेश के मेरठ जिला में स्थित है। ऐहोल अभिलेख ने किस शासक से संबंधित है? पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है। तोलकापियम किस युग की महान कृति है? तो संगम युग की। इलाहाबाद स्तंभ किस लेख की रचनाकार हरिसेन थे? किस मुगल शासक को शाहो बेखबर के नाम से जाना जाता है? बहादुर शाह प्रथम को माना जाता है। अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह द्वितीय की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो रंगून में हुई थी। फोर्ट विलियम कहाँ स्थित है? कोलकाता में स्थित है, आपको याद रखना है। रंजीत सिंह और ब्रिटिश इंडी ईस्ट ब्रिटिश ईस्ट कंपनी के बीच 1809 में कौन सी संधि हस्ताक्षरित हुई थी? तो अमृतसर की संधि हुई थी। विजय सिंध विजय का श्रेय किस ब्रिटिश अधिकारी को है? चार्ल्स नेपियर को सिंध विजय का श्रेय दिया जाता है। वैदिक राजाओं द्वारा अपने प्रजा की वसूल किए जाने वाले कर उपहार का क्या नाम था? तो बलि जो है उसका नाम था। संगम युग का ग्रंथ मणिमेकले किस धर्म की श्रेष्ठता प्रतिपादित करती है? तो बौद्ध धर्म को प्रतिपादित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगवान बुद्ध ने के जीवन के किस घटना को महानिष्क्रमण कहा जाता है? गृह त्याग को निष्कर महानिष्क्रमण के नाम से जानते हैं। किस स्रोतों के अनुसार अशोक ने अपनी वृद्धावस्था में राज सिंहासन का अपने पौत्र संपत्ति के पक्ष में, में प्रयाग परित्याग कर दिया था? दिव्य दिव्यावदना वदान से। नेक्स्ट क्वेश्चन, चालीस चालीस का समूह जरमूल में कितने विनाश किया था बलबन ने? हैदराबाद नगर का स्थापना किसने? मोहम्मद अली कुतुब शाह के द्वारा किया गया था। चांद बीबी का विवाह किस राज्य के किस सुल्तान के साथ हुआ था? बिहा बीजापुर के अली आदिल शाह से हुआ था, आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सुप्रसिद्ध कृति तबकात ए अकबरी की रचना किसने की थी? तो ख्वाजा निजामुद्दीन अहमद के द्वारा किया गया था। सामवेद को गाने वाले विशेषज्ञों को क्या कहा जाता है? उद्गाता के नाम से जानते हैं। जैन साहित्य को किस नाम से जाना जाता है? आगम के नाम से जाना जाता है। अधिकांश विद्वानों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माता थे द्रविड़। संगम काल में राजा के जन्मदिन को क्या कहा जाता है? पेरुनल के नाम से लोग जानते थे। संगम काल में राजाओं को पेर जन्मदिन को पेरुनल के नाम से जाना जाता था। याज्ञवल्क्य स्मृति टीका किसने लिखी थी? तो ज्ञानेश्वर के द्वारा लिखा गया था। कश्मीर का अकबर किसे कहा जाता था? जमुद्दीन आबिदीनी को कहा जाता था। अकबर जम कश्मीर का अकबर जो है जम जैनुल आबिदीनी को कहा जाता था। बाबर की आत्मकथा तुज़क ए बाबरी किस भाषा में? तुर्की भाषा में लिखी गई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल और बिहार की दिवाली किस मुगल सम्राट ने प्रदान की थी? शाह आलम द्वितीय के द्वारा किया गया था। ऋग्वेद में दस्यु शब्द किसके लिए आया था? अनार्यों के लिए आया था, आप सभी को याद रखना है। संगम युगीन साहित्य किस शैली से लिखा गया था? काव्य काव्य शैली से लिखा गया था। गौतम बुद्ध के जन्म के समय पाटलिपुत्र का सम्राट कौन था? बिंबिसार जो है सो पाटलिपुत्र का सम्राट था। चंद्रवार का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? मोहम्मद गौरी और तथा जयचंद के बीच हुआ था चंद्रवार का युद्ध, आपको याद रखना है। परमार वंश की राजधानी कहाँ थी? धारा नगरी जो है परमार वंश की राजधानी थी। महाबलीपुरम किस स्थित सात रथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो नरसिंह वर्मन के द्वारा करवाया गया था। तहकीक हिंद ग्रंथ की रचना के अलबरूनी के द्वारा किया गया था। दीवान ए कोही की स्थापना किस सुल्तान ने की थी? मोहम्मद गुल तुगलक ने की थी। जफरनामा के नाम से इतिहास में क्या विख्यात हुआ था? औरंगजेब को लिखा गया गुरु गोविंद सिंह का पत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्यों के पूर्व की ओर प्रसार का अभिज्ञान कराने वाले अग्नि वैश्वानर तथा विदेह माधव की कथा का उल्लेख किस ग्रंथ में सर्वप्रथम हुआ था? तो शतपथ ब्राह्मण में। ऋग्वेद में सबसे अधिक मंत्र किस देवता ने प्रस्तुत लिखे गए हैं? इंद्र की स्तुति में। निषाद का सबसे पहला उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? यजुर्वेद में मिलता है, आपको याद रखना है। खानवा के युद्ध में मेवाड़ की पराजित करने वाला शासक कौन था? बाबर था। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला पहला शासक जो है बाबर था। लॉर्ड डलहौजी ने अपहरण की नीति के अंतर्गत सर्वप्रथम किस राज्य के अंग्रेजी साम्राज्य के अधीन रखा था? तो सतारा जो है के अधीन रखा था। भारत के स्थानीय स्वशासन का सर्वप्रथम किसने किया था? लॉर्ड रिपन के द्वारा किया गया था। मध्यकालीन इतिहास का सर्वाधिक विवादास्पद शासन किसे माना जाता था? मोहम्मद तुगलक को माना जाता था। मौर्य सम्राट अशोक के शासनकाल में प्रांत की संख्या पाँच थी। तक्षशिला किस प्रांत की राजधानी थी? तो उत्तरापथ की राजधानी जो है तक्षशिला हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अजंता की कौन सी गुफा सर्वाधिक प्राचीन है जिसमें सोलह बौद्ध उपासकों को स्तूप की तरह आगे बढ़ते हुए चित्रित किया गया था? गुफा संख्या उन्नीस में। गुप्त प्रशासन के गजसेना का अध्यक्ष किसे कहा जाता है? महापीलुपति पी पीलुपति को कहा जाता है। वराहमिहिर द्वारा रचित बृहत संहिता के चालुक्य वंश को किस जाति का माना जाता है? सुलिक जाति को माना जाता है। राष्ट्रकूट राजवंश के चोल लेखक लेखों में किस राजा को सुगमतावर्त अर्थात करों को हटाने वाला कहा जाता है? कुलो कुलोतुंग प्रथम को। गुलाम वंश का शासक अलाउद्दीन महमूद शाह किस परिवार से संबंधित था? तो इस्ला इल्तुतमिश के परिवार से संबंधित था। सल्तनत में विद्वान एवं धार्मिक लोगों के प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता क्या कहलाती है? इदरा के नाम से जानते थे। सल्तनत काल में विद्वान एवं धार्मिक लोगों को प्रदान की जाने वाली आर्थिक सहायता को इद इदरार के नाम से जानते थे। आप सभी को याद रहा। अकबर ने पंद्रह सौ बासठ में मेड़ता पर सैफुद्दीन के नेतृत्व में विजय प्राप्त की थी। वहाँ का शासक कौन था? तो जयमल जो है वहाँ का शासक था। एंग्लो इंडियन हिंदू एसोसिएशन की स्थापना सॉरी स्थापना किसने की थी? हेनरी विलियम डेरोजियो ने के द्वारा किया गया था एंग्लो इंडियन हिंदू एसोसिएशन का स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे बात की जाए महात्मा बुद्ध सॉरी यहाँ पे बात की जाए महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके शरीर के अवशेषों कितने स्तूपों का निर्माण किया गया था? आठ स्तूपों का निर्माण करवाया गया था। गुप्तोत्तर काल में राजा द्वारा प्रदान की भूमि अनुदान की आज्ञा पत्र क्या कहलाते थे? तो शा, शासन पत्र कहलाते थे। आपको याद रखना है। किस इमारत को ताजमहल के फूहर नकल कहा जाता है? बीबी का मकबरा जो बिहार में स्थित है। हुजूर दफ्तर क्या है? पुणे में बे पेशवा का सचिवालय को हुजूर दफ्तर के नाम से लोग जानते थे। लिंगायत संप्रदाय के अनुयायी किस देवता के उपासक थे? तो शिव के उपासक थे, आपको याद रखना है। दीवान ईसा का क्या कार्य है? पत्र व्यवहार का कार्य जो है विमान ए, दीवान ईसा का कार्य है। दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा सुल्तान था जिसने एक अकाल संहिता तैयार की थी? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया था। लोहगढ़ का किला किसने बनवाया था? गुरु गोविंद सिंह के द्वारा बनवाया गया था। कश्मीर के मार्तंड मंदिर के संस्थापक कौन थे? ललितादित्य मुक्तपीरा जो है, मुक्तपीरा जो है सो कश्मीर के मार्तंड मंदिर का संस्थापक थे। ऋग्वेद ने किस अपराध का सबसे अधिक उल्लेखनीय किया गया था? पशु और चोरी का जो है सो अघन्य अपराध ऋग्वेद में माना गया है। उत्तर वैदिक काल में शासन व्यवस्था का सामान्य रूप क्या है? राजतंत्र जो है सो सामान्य व्यवस्था के रूप में बताया गया है। मौर्य वंश का कौन सा शासक वृद्धावस्था में जैन संत भद्रबाहु के साथ दक्षिण चला गया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने। गुप्तोत्तर काल में भूमि व्यवस्था के विरोध अथवा विद्रोह स्वरूप किस धार्मिक संप्रदाय का उदय हुआ था? लिंगायत संप्रदाय का उदय हुआ था। मनु एवं याज्ञवल्क्य स्मृतियों में स्त्रियों को किसके समतुल्य माना गया है? शूद्रों के समतुल्य माना गया है। मोहम्मद गजनी ने भारत के प्रथम तथा अंतिम आक्रमण किस वर्ष की थी? प्रथम दो एक सौ ईस्वी में तथा सॉरी एक हज़ार ईस्वी में और लास्ट जो है दस सौ सत्ताईस ईस्वी में किया था। मोहम्मद गजनवी के द्वारा किया गया था भारत पर आक्रमण। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की, राष्ट्रकूट किस राजवंश का उत्तराधिकारी वंश था? तो वाकाटक राजवंश का था। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से कहाँ स्थानांतरित की थी? तो मुंगेर में स्थानांतरित की थी। चोल शासक किस मत के संरक्षक थे? तो शैव मत के संरक्षक थे, आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्तौड़ अभियान के दौरान एक फारसी इतिहासकार अलाउद्दीन खिलजी के साथ गया था, वह था अमीर खुसरो। हड़प्पा संस्कृति में घोड़े की अस्थियों को किस स्थल से प्राप्त हुई थी? सुतकोटडा से जो है हड़प्पा संस्कृति में घोड़े का अस्थि प्राप्त सुतकोटडा से हुआ था। संगम युग में रचित ग्रंथ तोलकाप्पियम का विषय क्या है? तमिल व्याकरण से संबंधित है, आप सभी को याद रखना है। जूनागढ़ स्थित सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा करवाया गया था। मिस्र के शासक टोलेमी डायोन डायोन डायोनिसियस को दूत बनाकर भारत के किस शासक के पास भेजा था? तो बिंदुसार के दरबार में भेजा गया था। अभिलेख में देवा नाम प्रिय तथा प्रियदर्शी किस शासक को कहा जाता है? अशोक को कहा जाता है, इतना याद रखना है। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव से अशोक का धर्म परिवर्तन हुआ था? उपगुप्त के प्रभाव से धर्म परिवर्तन हुआ था। इस्लामी स्थापत्य कला का सर्वाधिक बहुमूल्य रत्न की समझने, समझे जाने वाले अलाई दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा करवाया गया था। बंगाल के किस नवाब ने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित किया था? तो नवाब मुर्शिद कुली खां के ने करवाया था। प्रसिद्ध कोणार्क मंदिर किस देवता के लिए है? सूर्य के देवता, जो उड़ीसा में स्थित है। हड़प्पाकालीन सभ्यता मानव इतिहास के किस युग से संबंधित है? कांस्य और ताम्र युग से संबंधित है। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन ताम्र और कांस्य युगीन सभ्यता। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन बुद्ध के मृत्यु के तत्काल बाद किया गया था। इस संगीति का अध्यक्षता किसने? महाकश्यप के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे बात करें मिली पन्हों मिलिनंद पन्हों के पात्र है नागसेन एवं मेनांडर मिलिंद के। पल्लव चोल मंदिर स्थापत्य कला शैली को किस नाम से जाना जाता है? द्रविड़ शैली से। कल्याणी के चालुक्यों के सर्वाधिक प्रबल शत्रु कौन थे? तो तंजावुर के चोल थे। वह कौन सुल्तान था जो स्वयं को नवाब ए खुदाई ईश्वर का प्रतिनिधि कहता था? बलबन जो है ईश्वर का प्रतिनिधि, वाह क्या बात है। जजनामा के सॉरी रजनामा के नाम से किस संस्कृत ग्रंथ का अनुवाद किया गया था? तो महाभारत का किया गया था। ईरान की सीमा के समीप स्थित हड़प्पाकालीन प्रमुख स्थल का नाम क्या है? सुतका सुक्ता गेंडोर जो है सो हड़प्पाकालीन प्रमुख स्थल का नाम है। नवीनतम हड़प्पाकालीन स्थल धोलावीरा किस राज्य में खोजा गया था? गुजरात में खोजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जैन तीर्थकर को भगवान कृष्ण का निकट संबंधी माना जाता है? अरिष्टनेमी नेमिनाथ को। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य में सीताध्यक्ष सीताध्यक्ष किस विभाग का अध्यक्ष होता था? कृषि विभाग का अध्यक्ष होता था सीताध्यक्ष। अलाउद्दीन खिलजी ने किस प्रदेश के अपार संपदा प्राप्त करने करके सल्तनत की राजगद्दी पर अधिकार किया था? तो देवगिरी के प्रदेश की अपार संपदा प्राप्त करके किस प्रदेश के अपार संपदा प्राप्त करके सल्तनत की राजगद्दी पर देवगिरी के जो है सो संपदा प्राप्त करके जो है राजगद्दी पर अधिकार किया था। जौनपुर के सुल्तान ने सर की उपाधि को किस कारण धारण किया था? इस राजवंश के संस्थापक मलिक सवर सरवर को मोहम्मद बिन तुगलक ने सुल्तान उल सर्फ पूर्व का स्वामी की उपाधि अलंकृत किया था। मुगल साम्राज्य का प्रांतों में विभाजन सर्वप्रथम किसने किया था? अकबर के द्वारा किया गया था। दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला पहला अफगान शासक कौन था? बहलोल लोदी जो है पहला शासक पहला शासक हुआ था। भारत में पुर्तगालियों का पहला गवर्नर कौन था? अल्फांसो डी बल अल्बुकर्क जो है सो पुर्तगाल का पहला गवर्नर बना था। वास्को डी गामा पहली बार भारत कब आया था? सत्ताईस मई उन्नीस सौ सॉरी चौदह सौ अंठानवे को भारत आया था। भगवान बुद्ध का निर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? कुशीनगर में हुआ था। छत्रपति शिवाजी के मंत्री परिषद को क्या कहा जाता है? अष्टप्रधान कहा जाता है। अर्थवेद का ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है? गोपथ ब्राह्मण। बाबा फरीद कौन थे? प्रसिद्ध सूफी संत थे। किस मुगल सम्राट को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है? अकबर को राष्ट्रीय सम्राट के नाम से जानते हैं। नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? मेहरुन्निसा जो है सो वास्तविक नाम था। सैयद वंश का संस्थापक कौन था? खिज्र खां जो है सैयद वंश के संस्थापक था। किस सूफी संत ने कहा दिल्ली अभी दूर है? निजामुद्दीन औलिया ने कहा था दिल्ली अभी दूर है। किस ग्रंथ का अनुवाद रज, रजनामा के नाम से जाना जाता है? महाभारत को रजनामा के नाम से जाना जाता है। मराठा स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व औरंगजेब के किस विरुद्ध किया किस महिला ने किया था? ताराबाई के द्वारा किया गया था। पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ में अहमदाबाद अब्दाली और किसके बीच हुआ था? मराठों के बीच हुआ था सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी युद्ध। प्रथम जैन सभा किस शासक काल में हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुआ था प्रथम जैन सभा। प्रथम ऐतिहासिक सम्राट किसे माना जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य को माना जाता है। हड़प्पा संस्कृति के आयताकार मुहरें सामान्यतः किससे बनी होती है? सिलखरी की बनी होती है। वैदिक में राज व्यवस्था का स्वरूप कौन सा था? राजतंत्रात्मक व्यवस्था था। ऋग्वेद में सबसे अधिक तंत्र किस देवता की प्रस्तुत में लिखे गए हैं? इंद्र के प्रस्तुत में लिखे गए हैं ऋग्वेद में। वेदांत शब्द का प्रयोग किया गया था उपनिषदों के लिए वेदांत का प्रयोग किया गया था। सत्रह सौ उनहत्तर से सतहत्तर के प्रसिद्ध अकाल देश में किस भाग में पड़ा था? बंगाल में पड़ा था। शाहजहां ने जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह किस वर्ष किया था? सन सोलह सौ तेईस में किया गया था। खालसा का आरंभ किस गुरु ने किया था? गुरु गोविंद सिंह के द्वारा किया गया था, जो सिख के दसवें गुरु हुए थे। आपको याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आते हैं, देखते हैं। अंग्रेज का सबसे पहला संघर्ष किस मुगल सम्राट के साथ हुआ था? औरंगजेब के साथ हुआ था, जिन्हें पीर के नाम से, जिंदा पीर के नाम से जानते हैं लोग। चौथी बौद्ध संगीति किसके संरक्षण में संपूर्ण? कनिष्क के संरक्षण में संपन्न हुआ था। भगवान स्वामी महावीर स्वामी ने अपने संघों को ग्यारह गणों में बांटा था। चतुर्विधि संघ की स्थापना कहाँ की थी? पावा में किया गया था। हड़प्पा संस्कृति से संबंधित स्थल रंगपुर किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात में स्थित है। वैदिक युग में अनस किसका परिचायक था? बैलगाड़ी का परिचायक था। तैमूर के आक्रमण के समय भारत पर किस वंश का शासक था? तुगलक वंश का शासक था। आप सभी को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुतु फुतुहात ए फिरोज शाही किस मुगल सुल्तान की आत्मकथा था? तो फिरोज तुगलक की आत्मकथा को फुतुआ फुतुहात ए फिरोज शाही के नाम से जानते हैं। कौन सी सूफी संप्रदाय बिहार के अधिक लोकप्रिय हुआ था? फिरदौसी। महा महाबलीपुरम के मंदिर का निर्माण किस राजवंश के शासकों ने करवाया था? पल्लव राजवंश के शासक ने करवाया था। राष्ट्रकूट का प्रसिद्ध स्थापत्य कार्य कौन सा था? कैलाश मंदिर। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। बौद्धिक वैदिक राजाओं द्वारा अपने प्रजा की वसूल किए जाने वाले कर को क्या कहा जाता था? बलि के नाम से लोग जानते थे। स्वतंत्रतोत्तर भारत के सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस राज्य में हुई? गुजरात में। आजीविका संप्रदाय के प्रतिपादक कौन था? तो मखिल गोसाल जो है आजीविका संप्रदाय के जो है प्रतिपादक थे। किस स्थान को बौद्ध धर्म का जन्म स्थली माना जाता है? लुम्बिनी को बौद्ध धर्म का जन्म स्थली माना जाता है। शिवाजी के पिता शाह जी भोसले मूलतः किस राज्य के राजसेना राजसेवा में थे? अहमदनगर के राजसेवा में थे। विक्रमशिला बौद्ध मठ की स्थापना किसने की थी? तो धर्मपाल के द्वारा किया गया था। दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट माउंट आबू में है। राजस्थान के कल कालीबंगन में सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यह स्थान किस जिले में स्थित है? गंगानगर जिले में स्थित है।
मध्यकालीन भारत के किस शासक ने मजहर की स्थापना की थी? अकबर के द्वारा मजहर की स्थापना किया गया था। दिल्ली में लाल किले का निर्माण किस मुगल शासक ने करवाया था? किले किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने किया गया करवाया था? तो औरंगजेब के जो है मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। दिल्ली में लाल किला का निर्माण जो है शाहजहां के द्वारा किया गया था। दिल्ली सल्तनत में किस शासक ने राजधानी दिल्ली से बदलकर दौलताबाद करने का फैसला किया था? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया था। दीवाने कोही किसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने की थी? किस विषय से संबंधित है? कृषि से संबंधित है। दीवाने कोही को कृषि से संबंधित है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के सूरत में कारखानों की अनुमति देने वाला मुगल शासक कौन था? जहांगीर। अठारह में एर्नाकुलम प्रेस ट्रस्ट एक्ट का अभिप्राय था भारतीय भाषाओं के समाचार पत्रों का प्रकाशन रोकना। एर्नाकुलम प्रेस एक्ट का अभिप्राय था जो है अठारह में शुरू हुआ था, भारतीय भाषाओं में समाचार पत्रों का प्रकाशन पर रोक लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सत्यशोधक समाज के स्थाप संस्थापक सॉरी स्थापना किसने किया? ज्योतिबा फुले ज्योतिबा फुले के द्वारा किया गया था। पेशावर किस सम्राट के शासनकाल में बौद्ध सभ्यता के प्रसिद्ध केंद्र था? कनिष्क के शासनकाल का। मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में अंतिम दिनों में दक्षिण भारत में किस दो विशाल स्वतंत्र राज्य का उदय हुआ था? विजयनगर और बहमनी राज्य का उदय हुआ था। खानवा के युद्ध में मेवाड़ को पराजित करने वाला शासक कौन था? बाबर था। दास वंश के संस्थापक खिलजी वंश के आधारशिला रखने वाला खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? जलालुद्दीन खिलजी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुब्बत उल इस्लाम असली मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करवाया था। भारत पर आक्रमण करने के लिए पंद्रह में बाबर को लोदी वंश ने किन दो सरदारों ने एकत्र किए थे? आलम खां लोदी और दौलत खां लोदी के द्वारा करवाया गया था। सत्रह में अलीनगर की संधि किस किन किन के मध्य हुई थी? सिराजुद्दौला के और क्लाइड के मध्य हुई थी। किस एक्ट के अंतर्गत कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना रेगुलेटिंग एक्ट अठारह सौ तिहत्तर सॉरी उन्नीस सौ सत्रह सौ तिहत्तर के अंतर्गत हुई थी। सामवेद का प्रथम दृष्टा वेदव्यास के किस शिष्य को माना जाता है? जैमिनी को माना जाता है। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस लिपि में लिखी ब्राह्मणी लिपि में लिखी गई है। किस बौद्ध ग्रंथ को यह पता चलता है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में सोलह महाजनपद क्षेत्रीय राज्य विद्यमान थे? अंगुत्तर निकाय में।
किसने लिखा है कि ब्राह्मण की परीक्षा तुला से, क्षत्रिय की अग्नि से, वैश्य के जल से तथा शूद्र को विष से की जानी चाहिए? वराहमिहिर जो है, वराहमिहिर ने में बताया गया है। वराहमिहिर ने अपने किस पुस्तक में चारों वर्गों के लिए अलग अलग न्याय कसौटियों का विधान किया है? बृहद संहिता में। चेर कवियों ने किसको अपना सबसे महान राजा बताया है? सेनगुट्टवन को। सेनगुट्टवन चार लाल चेर को। नौ सौ तिरासी ईस्वी में गंगराज राजमल्ल चतुर्थ के किस मंत्री ने श्रवणबेलगोला में गोमतेश्वर की पचपन दशमलव पाँच फुट ऊंची विशाल प्रतिमा का निर्माण करवाया था? चामुंडर चामुंडराय के द्वारा करवाया गया था। खैर उल मजलिस के लेखक कौन है? हमीद कलंदर जो है सो खैर उल मजलिस के लेखक है। एर्नाकुलम प्रेस प्रेस एक्ट कब तथा किस वायसराय के समय पारित हुआ था? 1878 में लॉर्ड रिपन के सॉरी लिटन के कार्यकाल में जो है सो प्रारंभ हुआ था। अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि कौन थे? अब्दुल रहीम खान खाना जो है सो अकबर के दरबार में सबसे प्रसिद्ध हिंदी कवि थे। मलिक काफूर के प्रसिद्ध लड़ने वाले वाले बांग्ले के काकतीय शासक थे Pratap Rudradev. Kent and स्टिक की नीति अपनाने वाले लॉर्ड मिंटो किसके बाद इस पद पर आए थे? लॉर्ड कर्जन के बाद आए थे। अस्थायी भू बंदोबस्त किस गवर्नर जनरल और कहाँ प्रारंभ किया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के बंग, ने बंगाल में। सासाराम बिहार के किस शासक का मकबरा था? शेरशाह सूरी का मकबरा था। अष्टांग मार्ग का चालन पालन करने की शिक्षा किसमें दी जाती है? गौतम बुद्ध के द्वारा दिया जाता था बौद्ध धर्म में। टीपू सुल्तान के शासनकाल में मैसूर की राजधानी श्रीरंगपट्टनम थी। सर्वप्रथम किस शासक ने आगरा की अपनी राजधानी बनाया था? सिकंदर लोदी ने। वैशाली के किस प्राचीन राज्य की राजधानी थी? लिच्छवीय राज्य की राजधानी जो है वैशाली थी। यजु संहिता यजुर संहिता में सबसे बाद की संहिता कौन सी है? वाज वाजसनेयी संहिता जो है सबसे बाद की संहिता है। किस पश्चिमी विद्वान ने रोम से भारत की सोने के निर्गमन पर दुख प्रकट किया था? प्लिनी के द्वारा किया गया था। भारत में खरोष्ठी लिपि को किसने स्थापित किया था? ईरानियों के द्वारा किया गया था।
गोधन की आनंदा बंदा सुखदा कहा जाता है सूत निपात में। चिरांग में लाल व काले मृतभांड लाल का संबंध किस धातु से है? लोहे से। संपन्न व धनी किसानों को संगम साहित्य में क्या कहा जाता है? बेल, बेल्लाम के नाम से लोग जानते हैं। ऋग्वेद में घन्ना शब्द का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? दूध देने वाली गाय के लिए किया जाता है। खिलजी शासक के दौरान निर्मित वस्तुओं तथा बाहर के प्रदेशों में अधीनस्थ राज्यों और विदेशियों से आने वाले माल के दर बाजार को क्या कहा जाता है? सराय ए अदल कहा जाता है। किस अभिलेख से अशोक का प, को पहचाना गया है? मास्की गुजर्रा अभिलेख से। इस वीडियो को अगर इतना देख चुके हैं तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने होने वाला है आगे का वीडियो। तो आगे वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।